नमस्कार दोस्तों, आज है संडे, आज है 11 फरवरी। हम लोग करेंगे मल्टीपल स्टॉक के बारे में चर्चा, साथ साथ Banknifty में बड़ा बदलाव होने वाला है, करेंगे ये वीडियो में चर्चा। और कल क्या होगा बड़ा बड़ी धमाका, जो कि Motherson SUMI JIO FINANCE financial को लेकर करेंगे यही टॉपिक में चर्चा। चलिए करते हैं स्टार्ट। उससे पहले फ्रेंड्स डिस्क्लेमर है, फ्रेंड हमारा टीम एंड हमारा यूट्यूब चैनल आप लोग को कोई भी शेयर को लेकर बाइंग सेलिंग ना होल्ड करने का राय देते हैं, हम हमारा व्यू रखते हैं। अगर हमारा व्यू लेकर आप अगर कोई भी एक्शन लेते हो तो आपका financial advisor, नहीं तो आप खुद ही एनालिसिस करते हो, उसी के दम पर कोई भी कदम उठाइएगा। एंड आप चाहते हो हमारा प्रीमियम सपोर्ट ग्रुप मेंबरशिप लेने के लिए, जो कि एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाता है लाइफ टाइम मेंबरशिप के लिए, तो आप Angel One में हमारा लिंक थ्रू एक न्यू डीमैट अकाउंट ओपन करके हमारे साथ में लाइफ टाइम मेंबरशिप ले सकते हो, नहीं तो Upstox में भी अकाउंट ओपन करके हमारे साथ में लाइफ टाइम मेंबरशिप ले सकते हो। लाइफ टाइम मेंबरशिप में आप लोग को मिलता है ऑप्शन के काम, जो कि आप हमारे साथ में सीख कर ऑप्शन कर सकते हो ट्रेडिंग, जो कि Nifty, Banknifty, finance Nifty, mid cap Nifty, Sensex, Bankex, all option call, साथ ही साथ zero to hero call and stock option call के लिए हमारा प्रीमियम मेंबरशिप मेंबर को दिया जाता है, जिधर कि आप Angel One आप Upstox में अकाउंट ओपन करके हमारे साथ में लाइफ टाइम मेंबरशिप ले सकते हो। चलिए आप लोग के सामने मैं लेकर आया हूं जो कि निफ्टी बैंक में क्या होगा बदलाव। देखिए निफ्टी बैंक में बड़ी बदलाव होने को आ रहा है, जिसको कैनरा बैंक को एंट्री मिलेगा करके ऐसा बोला जा रहा है, तो ये मीडिया थ्रू में आ रहा है। मीडिया रिपोर्ट से जो आ रहा है खबर के हिसाब से आप अगर हम लोग अनुमान करेंगे कैनरा बैंक में अगर इनफ्लो आएगा तो कितना आएगा ना, 73 मिलियन डॉलर्स का इनफ्लो आ सकता है कैनरा बैंक में। एंड अगर कैनरा बैंक को इनफ्लो आएगा, कैनरा बैंक अगर बैंक निफ्टी बैंक का हिस्सा बनेगा तो कौन जाएगा? जैसे कि आप लोग देख सकते हो बंधन बैंक को इधर से आउट होना पड़ेगा एंड जो पीयूसी स्टॉक जो कि पब्लिक सेक्टर बैंक जो कैनरा बैंक को एंट्री मिल सकता है। तो ये हिसाब से एक बड़ी न्यूज आ रहा है कैनरा बैंक के लिए एक गुड न्यूज, बंधन बैंक के लिए एक बैड न्यूज बोलकर आप चल सकते हो, जो कि इफेक्ट होगा मार्च थर्टी फर्स्ट के बाद। और कल से मार्केट में अगर हलचल ज़्यादा सृष्टि होगा तो है जियो रिलायंस इंडस्ट्री को लेकर। रिलायंस इंडस्ट्री में दो न्यूज है जो कि कल का दिन में आप लोग को दिखाई देगा। फर्स्ट आप लोग के सामने मैं जी रिलायंस की बात करने से पहले आप लोग को बताऊंगा रिलायंस का क्या है आज का दिन का क्लोजिंग, जो कि फ्राइडे का इकतीस से सत्तर रुपये का सत्रह रुपये का ऊपर हुआ क्लोजिंग। एंड रिलायंस अभी अभी एक बड़ी अप ट्रेंड में चल रहा है। ओके, रिलायंस में दो खबर है, एक गुड न्यूज एक बैड न्यूज। एक गुड न्यूज आप लोग के सामने सबसे पहले बता देता हूँ फ्रेंड। देखिए रिलायंस में एक कंपनी को अधिग्रहण कर दिया है, जो कि जिसका नाम है आप लोग के सामने दिया गया है, मैं आप लोग को एक बार बता देता हूँ, आर सी पी एल।
स्वीट स्पॉट इन पान पसंद जो कि मैंगो मूड्स बनाने वाला कंपनी को ये अतिग्रहण जो कि अंडरटेकिंग किए है, ये कंपनी अभी रिलायंस का हो गया है। तो आप बोलेंगे इसमें क्या होगा ना, ये होगा रिलायंस का, रिलायंस कंज्यूमर का एक पार्ट कंपनी हो जाएगा। तो ये एक अच्छी खबर है, गुड न्यूज है रिलायंस के लिए। ओके, रिलायंस के लिए जो बैड न्यूज है आप लोग को मालूम होगा शायद फ्रेंड्स, जो कि गुजरात में, जो कि जामनगर में गुजरात रिलायंस का एक मॉल का ऊपर फायर, फायर हो गया था। फायर मतलब ऑटोमेटिकल फायर लगा था एंड इसमें बहुत क्षति हुआ है जो कि एक मॉल में। एंड उसके साथ साथ कोई भी ख़राब न्यूज़ तो अभी तक आया ही नहीं, बट ये तो एक बैड न्यूज़ है जो कि रिलायंस मॉल में फायर लगना कोई ऐसा ऐसा कोई सेलिब्रेट करने वाला चीज़ नहीं है, ये भी आपको ध्यान देना है। जियो फाइनेंस की बात करेंगे फ्रेंड, आप लोग को मैंने जैसे कि बोला था रिलायंस को अगर आपको जियो फाइनेंस में अगर एंट्री कर लिए हो तो आपको ये Long term के लिए बैठना है, ना कि कोई Short term के लिए। आप अगर मूड बना कर रखे होगे तो 295 गया था, आपको तो आउट हो जाना चाहिए था। अगर आप Long term खिलाड़ी हो फ्रेंड्स, जियो में, जियो फाइनेंस में आपको बड़ी लंबी दौड़ खेलना है तो आपको इसमें आपको क्या सपोर्ट क्या बनकर आ रहा है, जैसे कि मैं बोलूँगा 55, 255 का ये सपोर्ट जो कि ये रेजिस्टेंस का काम कर रहा था 250 का, ये अभी एक सपोर्ट जोन बनकर आ रहा है जियो फाइनेंस के लिए। एंड ये एक बड़ी अपसाइड मूवमेंट करेगा, जो कि मेरा कहना है अभी तक जियो में कुछ तो काम नहीं चला है जो फाइनेंशियल से जियो फाइनेंस में, तो अभी काम होना बाकी है। फिर भी आप अगर इसमें अगर होल्ड करना चाहते हो तो होल्ड कर सकते हो, Long term में आपका पैसा को मल्टीपल करेगा। जैसे कि मैं आप लोग को मेरा जो जब भी जो 202 में आपको बाइंग कराया था, मैं आपको दिया था टारगेट 300 का, 300 का तो टारगेट ऑलमोस्ट हम लोग टच करके फिर 274 के पास चल रहे। अभी भी कोई चीप नहीं है, को, कोई ये, ये बड़ी हो गया नहीं, ज़्यादा भागी नहीं गया है, ओके ना। तो अभी आप इसमें एंट्री भी ले सकते हो और आपका 2 से 3 साल का अगर व्यू है तो मैं बोलूँगा डबल क्या ट्रिपल भी हो सकता है जियो फाइनेंशियल, इसके लिए आपको इसमें बने रहना है। MOTHERSON SUMI जो कि हमारा नेक्स्ट शेयर है, MOTHERSON SUMI एक सौ इक्कीस रुपया का ऊपर कर रहा है कामकाज। तो फ्रेंड्स MOTHERSON SUMI एक हाथी है, जोरदार नहीं भागता है, आस्ते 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 भागता है, आपको पेशेंस टेस्ट करता है। अगर आप पेशेंस के साथ होल्ड करना चाहोगे फ्रेंड्स, आपको इधर बड़ी पैसा बन सकता है। जैसे कि मैं आप लोग को मैक्सिमम दिखा दूंगा तो आप चार्ट पैटर्न आप देखोगे क्या खतरनाक रिटर्न बना है फ्रेंड्स। आप नज़र डालिए कितना है ये आंकड़ा, तो देख सकते हो कितना बड़ी रिटर्न दिया है उसका इन्वेस्टर को। अगर इसमें आपको बना रहना है तो हाँ, ये बहुत ही स्लो चलता है एंड वो हिसाब से आपको इधर होल्ड करना आना चाहिए। आप अगर मूवमेंट में आया लेकर निकल गए बैठ गए, ये तो बहुत ख़राब चीज़ है। अगर आप इसमें अगर मूवमेंट और पा, पाना चाहते हो, अभी जो आ रहा है 121 के ऊपर चल रहा है, अभी जो Short term का टारगेट दे रहे हैं 138 का ये टारगेट आ रहा है। अगर आप ये टारगेट के लिए बैठना चाहते हो तो बैठ सकते हो, नहीं तो मेरा टारगेट जो 155 वो जो कि इसका हाई था, ये हाई तक भी जाने का खूब कम दिन में लगता है MOTHERSON SUMI। तो होल्ड करना है तो आपको इसमें इन्वेस्टमेंट किए हैं तो मैं बोलूँगा होल्ड करना है एंड उसको लंबे पारी खेलना है। MOTHERSON SUMI बहुत शानदार कंपनी है और ये आप लोग को stocks speed bonus and dividend तो देता ही रहता है। ये कंपनी बहुत ही शानदार है। नेक्स्ट शेयर की बात करेंगे फ्रेंड्स आप लोग के सामने, Intelligent Capital Ventures announce two is to one bonus share. अगर आपका पास एक शेयर है तो आपको डेफिनेटली होल्ड करना चाहिए। अगर आप बोनस के चलते ये शेयर को लेना चाहिए तो मैं बोलूँगा नहीं लेना चाहिए। मार्केट क्या बहुत ही छोटा है, 728 करोड़ की छोटी सी कंपनी है। तो आप अगर आपका पास ये शेयर है, मैं बोलूँगा होल्ड कीजिए, आपको बोनस मिल सकता है, तो मिलेगा टू टू वन हिसाब से आपको बोनस भी मिल जाएगा। एंड शेयर अभी 163 के ऊपर चल रहा है। अब फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना मुझे तो नहीं लग रहा है। आप इसमें अगर आपका पास ऑलरेडी शेयर है तो आप इसको होल्ड करके रखिए, लंबे के लिए आपको अच्छा बेनिफिट दे सकता है। हाँ, अगर आप अभी अगर ये बोनस का चलते हुए आपका एंट्री लेने के लिए मैं कोशिश करते होगे तो मैं बोलूँगा नहीं, नहीं करना चाहिए कोशिश। ये बहुत जोरदार भाग चुका है ये छोटी सी कंपनी, इसीलिए मैं आप लोग को बोलूँगा जे मेरा राय है जे इसमें न्यू फ्रेश एंट्री नहीं लेना है। तो फ्रेंड, वीडियो में अगर इन्फॉर्मेटिव अच्छा लग रहा है तो लाइक करना मत भूलिए, आपका फ्रेंड सर्कल में शेयर करते रहिए। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वाला वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। मिलते नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।